Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सूजी के बने हुए अप्पे तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाएँगे बिना सूजी, बिना बेसन, बिना मैदा में किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। बस सीधे सिंपल हम आटे से अप्पे बनाएँगे और ये अप्पे एकदम टेस्टी टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी। अप्पे बनाने के लिए हमने ले लिया एक कटोरी आटा, इसे छलनी से छान कर ले। एक कटोरी आटा पे हम डालेंगे ढेर सारी वेजिटेबल्स। अगर आप कोई वेजिटेबल्स नहीं डालना चाहते हैं तो आप सिंपल से आलू को सिर्फ़ ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो हमने एक आलू को छील करके इसे धुलकर ग्रेट करके ले लिया है। एक प्याज हमने बारीक काट कर लिया है। टमाटर, शिमला मिर्च, हरी धनिया और एक हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया है। गाजर को भी हमने बारीक काट कर ले लिया है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो मिर्ची आप ज़्यादा डाल सकते हैं। सारी वेजिटेबल्स को हम आटा में डाल देते हैं। अगर आपको इसमें से कोई वेजिटेबल्स नहीं पसंद है तो वो ना डालें। अगर और भी कुछ पसंद है तो आप उसको डाल सकते हैं। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर अच्छे कलर के लिए नमक डालेंगे स्वादानुसार। एक कटोरी के करीब हमने दही लिया है। दही में हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और जब हमें पानी की ज़रूरत पड़े तभी हम इसमें पानी डालेंगे। इसका हमें गाढ़ा बैटर तैयार करना है, पतला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो अप्पे ना बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो बैटर को एकदम गाढ़ा तैयार करें। इसे अच्छे से फेंट ले, सारी चीज़ें एकदम बढ़िया से मिल जानी चाहिए। ये बढ़िया सा घोल तैयार, एकदम गाढ़ा, बिल्कुल भी पतला नहीं है। और इसे अब हम ढक कर रख देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट इसे आराम करने दें और तब तक हम तड़का तैयार कर लेते हैं। पैन में तेल गरम करेंगे, सरसों का तड़का लगाएँगे, ये चटकने लगे तब हम इसमें डालेंगे कढ़ी पत्ता। और कढ़ी पत्ता हमें गैस को बंद करके ही डालना है, नहीं तो ये जल जाएगी। 10 मिनट बाद तड़के को बैटर में डालें और इसे अच्छे से मिला लें। अगर आप तड़का नहीं लगाना चाहते, आपको नहीं पसंद है कढ़ी पत्ता, तो आप तड़का ना लगाएँ, इसे ऐसे ही बना लें। अप्पे पैन को लो फ्लेम पर गरम करें और इसे तेल से थोड़ा चिकना करें। इसमें तेल बहुत ही कम लगता है तो इसको चिकना कर लें ताकि अप्पे बिल्कुल भी ना चिपके। और अगर बड़े बड़े से अप्पे बनाने हैं तो दो चम्मच बैटर और छोटे अप्पे बनाने हैं तो एक चम्मच बैटर डालें। इसे बढ़िया से भर भर के डालें ताकि एकदम गोल मटोल से फूले फूले से अप्पे बने। इसे दो मिनट के लिए ढक दें और एक साइड सिकने दें। एक साइड ये जब सिक जाए, अच्छा सा सुनहरा हो जाए तो इसे हम पलट देंगे। सारे अप्पे को हम पलट कर फिर से इसे हम ढक देंगे और दो मिनट दूसरी साइड भी सिकने देंगे। दो मिनट में ये अप्पे दूसरी साइड भी सिक जाएँगे और ये दोनों साइड अच्छे से सुनहरे हो जाएँ तब इसे हमें गर्मा गर्म सर्व करना है। आटा से बने ये अप्पे आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा फूले फूले से और एकदम स्पंजी सॉफ्ट से बने हुए हैं। इसे आप गर्मा गर्म इस तरीके से बना करके खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बिना किसी झंझट के, बिना किसी तैयारी के हम इसे 10 मिनट में बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी। इसे हम सर्व करेंगे आम की खट्टी चटनी के साथ, क्योंकि आम का सीजन है तो खट्टी चटनी आम की ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी इसके साथ। आप चाहें तो टमाटर की चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, खट्टी चटपटी सी चटनी और उतने ही ज़्यादा टेस्टी ये अप्पे।
अब जब भी मन करे अप्पे खाने का तो ऐसे फटाफट आटा के अप्पे बनाएं और इसे खाएं और सभी को खिलाएं। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये अप्पे कैसे लगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।